Hello everyone and welcome to Mentor Plus. आज के इस सेशन में जैसा आप देख रहे हैं कि स्क्रीन पे कि सारे स्टेट, वेदर वो क्लोज स्टेट हों या Open स्टेट हों, उनके स्टेटस के बारे में जानेंगे और ऑल India के बारे में भी। तो अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक भी कर दें, उसके बाद देखना शुरू करें। अगर आपको paid counselling guidance चाहिए होती है तो उसके लिए आप दिए गए नंबर जो डिस्क्रिप्शन में है उस पर कॉल करके paid guidance के लिए सर्विस अवेल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में कुछ ई बुक्स हैं, वो ई बुक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो लास्ट ईयर के सारे डेटा उस ई बुक्स में मिलेंगे, तो उसको भी आप परचेज कर सकते हैं। तो चलिए सीधे चलते हैं और क्विकली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में स्टेट के नेम और यूनियन टेरिटरीज हैं। ऑल India कोटा का Counselling अभी पेंडिंग है, जो कि सिक्स जन के Counselling के बाद ही होगी। इसके रिलेटेड पीजी के रेसिडेंट डॉक्टर्स प्रोटेस्ट पे हैं, उनका ये डिमांड है कि जल्दी से जल्दी Counselling शुरू हो। यूजी और पीजी दोनों की Counselling एक ही कारण से रुकी हुई, वो रिजर्वेशन का इशू है जो सुप्रीम कोर्ट में एक केस के रूप में पेंडिंग है। जब तक उसका फैसला नहीं आएगा तब तक आगे का Counselling का कार्रवाई ऑल India कोटा का शुरू नहीं हो सकता। लेकिन at the same time state के रजिस्ट्रेशन वो आगे चल रहे हैं। और जब हम देखें अंडमान निकोबार का तो एक क्लोज है स्टेट और इसमें अभी कोई भी प्रोग्रेस नहीं हुआ। अरुणाचल प्रदेश बहुत ही आगे है इस लिस्ट में और अपने Process में फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आ चुका है। और ये लास्ट इसका जो Update Update आया था फिफ्थ सिक्स्थ दिसंबर को, आंध्र प्रदेश में मेरिट लिस्ट आई है और इसका कोई भी आगे का रजिस्ट्रेशन Process कुछ Open हुआ नहीं है। आसाम का भी रजिस्ट्रेशन स्टेट रजिस्ट्रेशन Process अभी Open नहीं हुआ है, इसकी मेरिट लिस्ट आ चुकी है। बिहार स्टेट का भी कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया, ना मेरिट लिस्ट कुछ भी नहीं। चंडीगढ़ स्टेट का भी कुछ नहीं आया। बिहार एक Open स्टेट है जो यहाँ पे उसका थर्ड कॉलम है स्टेटस, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Open स्टेट का मतलब है कि आप अगर किसी दूसरे स्टेट के रहने वाले हैं तो इन Open स्टेट के private Colleges में आप पार्टिसिपेट करके वहाँ के private कॉलेज को ले सकते हैं। गवर्नमेंट कॉलेज को लेने के लिए आपको ऑल India कोटा के थ्रू जाना होगा। छत्तीसगढ़ की बात करें तो वहाँ भी ये भी Open स्टेट है, यहाँ पे दो private मेडिकल Colleges हैं, आ, लेकिन इसका भी अभी कुछ भी स्टार्ट नहीं हुआ है। दिल्ली का इंटरनल कोटा के लिए जो टेंथ ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं वहाँ पे, उनके लिए जो डॉक्यूमेंट अपलोडेशन की Process है ये हुई थी लास्ट। और गोवा स्टेट भी क्लोज है, यहाँ पे भी कुछ भी Process अभी नहीं हुआ है। गुजरात स्टेट का रजिस्ट्रेशन और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन दोनों हो चुका है और इस डेट को हुआ था सेवनटीन से शुरू हो गए, ट्वेंटी एट तक क्लोज हो गया था। हरियाणा स्टेट का अभी भी कोई Update नहीं आया है, ये Open स्टेट है। हिमाचल प्रदेश का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया था छः से बारह दिसंबर तक और इसमें जो भी रजिस्ट्रेशन किए होंगे वो आगे Process के लिए, चॉइस फिलिंग के लिए, अलॉटमेंट के लिए एलिजिबल रहेंगे।
झारखंड और जम्मू कश्मीर ये दोनों क्लोज स्टेट हैं और इसके लिए कोई भी झारखंड में नए नए जो कॉलेजेस थे, जो कॉलेजेस को मान्यता रद्द कर दिया गया था, उनको दोबारा दे दिया गया है, तो उसमें दो प्राइवेट कॉलेजेस रहेंगे। कर्नाटका Open स्टेट है, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन चल रही है और रजिस्ट्रेशन को दोबारा एक एक्सटेंड कर दिया गया था 22 तक, दोबारा एक्सटेंड करके 27 तक कर दिया गया है। कर्नाटका इंपॉर्टेंट स्टेट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेट है। अगर आप प्राइवेट में अच्छे कॉलेज चाहते हैं और आपके स्कोर थोड़े से मिस कर रहे हैं गवर्नमेंट के लिए, तो आप यहाँ पे अच्छे प्राइवेट मेडिकल कॉलेज एक बजट के में ले सकते हैं टेन लाख के पर ईयर के बजट में। केरला Open स्टेट है, यहाँ पे इसका अलग से रजिस्ट्रेशन करना होता है, Open स्टेट है, लेकिन अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो अलग से रजिस्ट्रेशन करना होता है। महाराष्ट्र स्टेट का भी कोई भी अपडेट नहीं आया है, एक क्लोज स्टेट है लेकिन इंस्टीट्यूशनल कोटा के लिए Open है। मध्य प्रदेश एक क्लोज स्टेट है और यहाँ भी आ, कोई भी अपडेट नहीं आया है। मणिपुर मणिपुर एक क्लोज स्टेट है और यहाँ पे जो Process है रजिस्ट्रेशन की स्टार्ट हुई थी सिक्स दिसंबर तक Process चला था। मेघालय स्टेट में रजिस्ट्रेशन की Process चल रही है और ये फिफ्टीन दिसंबर तक रहेगा। नागालैंड में भी कोई Process स्टार्ट नहीं हुआ। उड़ीसा में ट्वेंटी नाइन्थ को स्टार्ट होने वाला था नवंबर में, आ, लेकिन इसको होल्ड पे रख दिया गया है। पौंडीचेरी सबसे पहले रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करके चॉइस फिलिंग भी करा ली थी और ट्वेंटी सिक्स नवंबर को ये डेट ओवर हो गया था। पंजाब स्टेट ने भी अपना रजिस्ट्रेशन करा लिया है, एटीन को स्टार्ट हुआ था नवंबर में और ट्वेंटी एथ को ओवर हो चुका था। राजस्थान और तमिलनाडु ये दोनों स्टेट जो हैं इसका रिसेंट में अपडेट आया है, दोनों की रजिस्ट्रेशन चल रही है। राजस्थान भी Open स्टेट है और तमिलनाडु भी Open स्टेट है। इसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ। और इसके बाद तेलंगाना, त्रिपुरा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल ये सारे स्टेट भी Open हैं, लेकिन इनका भी कुछ भी रजिस्ट्रेशन का Process का नोटिफिकेशन नहीं आया है। तेलंगाना स्टेट के लिए मेरिट लिस्ट पब्लिश हुई है। तो ये सारे जितने भी स्टेट हैं वन से लेकर थर्टी टू तक उसका एक एज ए समरी अपडेट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होगा। आप चाहें तो इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और अगर आप पेड गाइडेंस लेना चाहते हैं जिसमें आपको सारे Open स्टेट का, ऑल इंडिया कोटा का और DEEMED UNIVERSITY की Counselling का आपको सपोर्ट मिलेगा, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे दोबारा एक अनदर इम्पोर्टेंट अपडेट के साथ। Until then good bye and take care.